आज में बहुत इंपोर्टन मेडिसिन हेली बोरस नाइकर के बारे में बात करूंगी यह एक मैसी मेडिसिन है जो ऐसे किसमें दी जाती है जो गंभीर टाइप के होती है और जादा तर यह जो इंडिकेशन होता है इस दवा का वो ब्रें रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए ह होता है तो ऐसे केसे जहां पर ब्रें रिलेटेड इशुज हुए हूँ जैसे सबसे इंपोर्टन है हाइड्रो सिफलिस यानि की सिर में पानी भरना बहुत ही कॉमन ली कंडिशन देखी जाती है और यह जो दवा होती है नंबर एक दवा हो जाती है होमिपती की अगर हम भर र सचैने महरस नाइगर होती है यह बनाया जाता है?!? कृस्समस रोस इसका कहमन नीम होताШ है उसके रोड से le की रोड ईकर android रोड से सा माधर तींचीय के जाता है यह जो मेदेशन ही है सबसे सबसे इस सबसे का जो इंपर्टन एक्षिन होता है और ब्रेन पर होता है इस् बच्चा होता है, बहुत ही डल रहता है और हर वक्ट सोया है, कोई इसके push of the reaction Called 4-5 cases कैसे यह कोशने आभी तक देखे हैं जोस्क Angeb request he Adrian तो अकरख बंगी उसके बहुत ही अधिसकोद सुसस्त है और उस केस‍पे ने बहुत अच्छा काम किया है एक दो केसस के बारे में इस वीडियो में भी आपको बताऊंगे तो अगर बच्चा बहुत सुस्त है इत्म acute idiosy है उसके अंदर जैसे कि idiotic behavior रहता है वो देखने में भी बहुत डल नहीं पाता है अपनी गर्दन को खोल्ड नहीं कर पाता है तो ऐसे केसे में हैलीबोरस एक बहुत लेकिन जो dullness रहता है बहुत जादा रहता है mentally भी dullness रहता है physically भी dullness रहता है अब मैं आपको एक केस के बारे में पहले बता देती हूं जिसमें हमने हैलीबोरस दिया था और जिसके बहुत अच्छे मिले हैं लेकिन बाद में उसके डिटेल्स के बारे में भी आपको बताऊंगे मेरे पास एक बच्चा है साथ महीने का अब कुछ सिम्टम्स हैं जिस पे हमने इस मेडिसन को दिया था और इसके रिजल्स बहुत अच्छे हैं जैसे कि पे जो फादर हैं बच्चे के उन्होंन कि पूरा लूज रहता है बॉडी टेंप्रेचर ठंडा रहता है है कि बॉडी है पूरी ठंडी रहती है और जो सीर है वो हलका सा गरब रहता है इस्पेशली आपके ऑसीपिट की तरफ गर्दन सभाल नहीं पाता है आई मोमेंट नहीं करता है यह जो बच्चे होते हैं बने पाने लगता है तो थोड़ी हरकत नहीं करता है खिलोना बजाते हैं तो कोई हरकत नहीं करता है मतलब वो बिल्कुल भी डल रहे है खिलोना भी बजाते हैं तो कोई डलनेस बनी रहती है बच्चा और लार गिराते रहता है अच्छा कुछ चीजे मुझे इसमें पढ़ने मे भी नहीं आ रही है, मां को पहचानता नहीं है, सेंस डिवलब नहीं हो पाया है, दूध पीने के बाद उल्टी कर देता है, अच्छा, सीना हमेशा धरधर करता है, कब्स का समस्या है, वाओके, यूरीन बार-बार जाता है, जरूर से जादा जाता है, हाथ पैर फूला फूला रहता है, बॉडी बहुत फ्लैबी है, जन्मे के 4-5 दिन के बाद जॉन्निस हो गया था, जो की 18 तक पहुँच गया था, फॉटो थेरिपी 10 दिन तक चला था, ठीक है, यह है इंडिकेशन जिसमें हेलो बोर्स ने बहुत वांटरफू रजर्स दिये कि हाँ बच्या के हाथ पैर यह सब उसमें सब कुछ लूज रहता है, जैसे आपने कोई समान उठाया हो, इस तरह से बच्चा निका था, और इसको हैड्रस का केस था, बच्चा हैड नहीं होल्ड करता था, और जब हमने वीडियो कंसल्टेशन पे पैर से बात किया, तो हमन इसको चूते हैं तो बच्चा अपने पैर को खीच लेता है, बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉंस है, हैड होल्डिंग उसको आ चुकी है, मदर को भी देख करके, भी स्माल नहीं आई है, लिकि मदर को पहचारने लग गया है, काफी हद तक ये डिवलप, अभी ये डिवल जब करता है, तो उसको बहुत तकलीफ रहती है और फिलो में भी बोर करता रहता है, आसे गुषाता रहता है, और मूव करता रहता है, अगर आप खाने पीने के लिए को चीज देते हैं, तो खाने की चीज़ बिलकुल नहीं ले सकता है, इतनी बेज का बच्चा हो जिसको पानी जो है अगर चम्मज से पिलाते हैं तो वो पानी ले सकता है बट लिक्विड के फॉर्म में लेगा। अगर पानी पिलाते हैं तो चम्मज को भी मुँ में पकड़ लेता है। और उसके बाद भी सो जाता है। सुलातने में, जगाने में, खेलने में हमेशा वो सुस्त रहता है। अगर थोड़ा सा बच्चा बड़ा भी है जो रिस्पॉंस दे सकता है तो रिस्पॉंस देने के बाद फिर से वो सो जाता है। भी हलयवारोस के के सेज में, हम क्या देखते हैं कि विद्धापी हाथakersक पਹल स्क्वच जाता है। हम होमेपथी में इसको हम शुक्त है तो वह दे बहुत काम होती है रिस्पॉंस बहुत काम होता है नहीं वह दिवेलप ही हो pretend माइल्स्टोल्स बहुत डिलीड रहते हैं, पैरलिटिक सिंप्टम्स भी आ सकते हैं, और जो आईज है वो हमेशा बहार की दरफ निकली हुई है, भारी पन उन में लगा रहता है, एक ही चीज को लगातार वो देखता रह सकता है, और योरिन के अगर हम बात करें तो जब बच पानी कठा हो रहा है, अगर हम डाइरिया की बात करें तो इसमें फ्रॉग स्पॉंड लग डाइरिया होता है, जैसे बच्चों के किसे में देखा जाता है, इसमें देंटिशन, तो अगर दात निकलने के समय, बच्चे के अंदर इस तरह से सिंप्टम्स आ रहे हैं, एपिल जैसे आने के लिए, तो उस केसे में भी होता है, कि अनकॉंशियस रहता है बच्चा, लार बहुत जादा निकालता है, और उसको दारे पड़ते हैं, बहुत ही डल रहता है, बोडी बिसके बहुत ही ज़्यादा लूज रहती है, रिस्पॉंस नहीं करती है, और मेंटली भी बच्चा बहुत जाता है, एक और इंपॉर्डन इंडिकेशन होती है, हैलिबोरस की जिसमें बच्चा जब सोता है, क्योंकि हड्रोस बच्चा है, जब सोता है, तो बहुत गहरी नींद में सोता है, लेकिन फिर उस गहरी नींद में भी उसके मुझसे आवाज निकलते है, मतलब बच्चे को पता ने, लेकिन फिर उसके मुझसे श्रीक निकलता है, तेज आवाज तीखी आवाज निकल सकती है, बिमारी की दोरान, तो इसको भी एक इंडिकेशन माना जाता है, हैलिबोरस का, और हैलिबोरस की केसे में, जो बच्चा होता है, यूरिन फ्रिक्वें जाती है, क्योंकि यूरिन बहुत काम पास करता है, बोड़ी में फ्लू डिकठा हो रहा है, तो वह बहुत इंडिकेशन हो जाएगी, कि अगर आपने हलिबोरस दिया, और बच्चे का यूरिन खुल के आने लग गया, तो समझ लोग कि आपकी हलिबोरस मतसिन अच्छा काम क मतलब आपकी दबारों को सही सेलेक्ट हुए है, तो हलिबोरस एक ऐसी मेडिसिन है, जो कि सीरिस्टी सेंडिश में दी जाती है, चोटी मुटी परोलमम्स में और ब्रेन एलिएट इलेटे प्रोलम्स में दी जाती है, इडियोसी बहुत जाफा रहती है, पेशेंट बहुत ही इंडिकेशन बन जाते हैं हैली वोरस के तो अगेन मैने बताया कि यह सीरिस प्रॉब्लम है इस दवा को ज्यादा तर कोशिश करें कि doctor की संपर्क में आकर के ही अपने बच्चे को दिखा करके ही इस दवा को लें इक बहुत इंपोर्टन दवा है और होमेपती की अर्जनसी में कान मने लिए बहुत अच्छी दवा है तो अगर हम इसकी पावर की बात करें तो हैली बोरोस को जादा तर हम 200 पावर से स्टार्ट करते हैं 200 पावर की एक गुजदे करके कुछ समय हम वेट कर सकते हैं अल्टरनेट डेज या वीट कर सकते हैं उसके बाद जैसे रिस्पॉंस रहता है इसकी पावर को बढ़ाया या उतना ही मिंटेन किया जा सकता है हां हेली बोरास एक बहुत बहुत अची दावा जिसमें इंफउजन के लिए भी दिया चाता आ जैसे की ड्जिटालेस हैं और दोस्रे और भी बहुत सारे दवाय और होमेपती की दावा है बहुत अची रिस्कुका का कामद आइ अगर बच्ची के अंदर ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं मेनेंजाटेस हैं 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 यह सारी कंडिशन से हैं तो आई होब की हैलिवरोस टाइगर के ऊपर यह वीडियो आपको पसंद है होगा विश्यम वेरी गुड हैल्थ थैंक्स वाचिंग